अगर मैं आपसे कहूँ कि आप रोज़ ही की तरह सोते हैं और जब सुबह उठते हैं तो आपके सोशल मीडिया पर लाखों फॉलोअर्स और टीवी पर सिर्फ आपके ही चर्चे हो रहे हों, तो आपका पहला रिएक्शन क्या होगा? कुछ ऐसा, है ना? तो आज ऐसे ही दस लोगों के बारे में बताऊंगा जो रातों रात वायरल हो गए और आज लाखों रुपए कमा रहे हैं और आज स्टार्स की तरह ज़िंदगी जी रहे हैं। नंबर दस, इनको हम इंडियन जोकर के नाम से जानते हैं और इनका टिकटॉक आईडी पे नाम है रिक स्टार और ये कुछ इस तरह के वीडियोस बनाते हैं। इनके वीडियो सोशल मीडिया पे इतने वायरल हो रहे हैं कि इनको बड़े-बड़े न्यूज़ यूट्यूब चैनल वाले यूट्यूबर बुलाकर इंटरव्यू ले रहे हैं। यकीनन इनकी ज़िंदगी एकदम चेंज हो चुकी है और आज ये लाखों रुपए में खेल रहे हैं। नंबर नौ, युवराज द डांसर. यह लड़का माइकल जैक्सन के जैसा हूबहू डांस करता है और अपने टिकटॉक अकाउंट से लोगों तक पहुंचाता है और इसका वीडियो इतना वायरल हुआ कि ऋतिक रोशन, सुनील शेट्टी और अमिताभ बच्चन जैसे बड़े-बड़े फिल्मी सितारे इसकी तारीफ़ करते नहीं थक रहे। ऋतिक रोशन ने एक ट्वीट के जरिए इनकी तारीफ़ करते हुए लिखा है कि अब तक की सबसे स्मूदेस्ट एयरवॉक,
इंग्लिस्तानी सर पे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी।
जैसा कि आपने वीडियो में देख ही लिया होगा। वाकई में अगर खुद डांस के मास्टर कहे जाने वाले शख्स ने इस लड़के की तारीफ़ की है तो कुछ बात होगी इसमें। अब आप इस लड़के के वीडियो को देखिए और बताइए वाकई में क्या ये तारीफ़ के लायक है या नहीं। नंबर आठ, विष्णुप्रिया। इस लड़की के एक्सप्रेशंस की वजह से इस लड़की का एक वीडियो टिकटॉक पर इतना वायरल हुआ और ये रातों रात स्टार बन गई और अब कई बड़ी-बड़ी इवेंट कंपनियां इन्हें इवेंट में ले जाती है, जिससे इनकी अब कमाई लाखों रुपए में होती है। तो नज़र डालते हैं इनके कुछ वीडियोस पे।
पंजाब दी लड़की मतलब बैंड वाला सीन खेतों में गुच्ची मतलब ट्रेंड वाला।
नंबर सात, मोंटी रॉय। जिससे पहले कि मैं आपको इन महाशय के बारे में कुछ कहूँ, आप ये वीडियो देखिए।
তুমি হাসলে আমার ঠোঁটে হাসি।
अब आप कहेंगे क्या वायरल होने जैसा है, इसमें एक लड़की ही तो है। तो आप ये देखिए।
آه بازم ولو بده ولم کن. نه هیچ مسئله واسه مسئله.
अब ये काम ही ऐसे कर रहे हैं तो वायरल होंगे ही ना। बाकी आपकी इस बारे में क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। नंबर छः, सिंगल बॉय रॉकी। ये महाशय कुछ ऐसे वीडियो बनाते हैं।
यार जापान ने 5G लॉन्च कर दिया, चीन ने शीशे का पुल बना दिया और एक हमारा भारत है जो अभी तक फेसबुक पे बस यही पूछ रहा है कि प्यार में धोखा कौन देता है।
इनके वीडियो इतने वायरल होते हैं कि इनको आज हर इंटरनेट यूज़ करने वाला इंसान जानता है। हाँ, ये बात अलग है कि कई लोग इनको गालियाँ देते हैं तो कई इनकी तारीफ़ करते हैं। आपके इनके बारे में क्या राय है आप कमेंट में बता सकते हैं। नंबर पाँच, अक्षय कक्कड़। इनको सब मोटा कहकर चिढ़ाते थे और इनका मजाक उड़ाते थे, पर इनको डांस में काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी थी, तो इन्होंने टिकटॉक पर वीडियो बनाना शुरू किया और आज हर टिकटॉक चलाने वाला बंदा या बंदी इनको जानते हैं। और इनकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि हाल ही में विकास गुप्ता, जो कि बिग बॉस सीज़न 11 में नज़र आ चुके थे, बिग बॉस सीज़न 12 में नज़र आ चुके हैं और बिग बॉस सीज़न 13 में भी नज़र आ चुके हैं, उनका एक रियलिटी शो आता है एमटीवी पे, एस ऑफ स्पेस, उसमें भी ये नज़र आ चुके हैं। तो देखिए इनके कुछ वीडियो।
ਰੱਬਾ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਅਰਜ਼ੀ ਮੈਂ ਕਰਦਾ, ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੰਗਦਾ, ਇੱਕ ਬੰਗਲਾ ਪਵਾ ਦੇ ਦੂਜਾ ਦੁਨੀਆ।
नंबर चार, विकास पाठक उर्फ हिंदुस्तानी भाऊ। जी हाँ, हिंदुस्तानी भाऊ का नाम सुनते ही आप समझ गए होंगे कि पहली फुर्सत में निकल, पहली फुर्सत में निकल। अरे अरे मैं आपको नहीं बोल रहा, ये इनका डायलॉग है जिसकी वजह से हिंदुस्तान में इतने ज़्यादा फेमस हो गए कि बिग बॉस सीज़न तेरह में इनको बुलाया गया और ये तीन हफ्ते से भी ज़्यादा वहाँ पर सर्वाइव कर पाए। तो वाकई में ये पहले इंडिया के ऐसे इंसान हैं जिनको गाली देने पर भी प्यार मिलता है, क्योंकि ये काम ही कुछ ऐसा करते हैं। तो चलिए नज़र डालते हैं इनकी कुछ वीडियो की क्लिप्स पर।
जो आपके झूठी बातों पे भी वाह वाह करते हैं ना, वैसे खजवे लोग आपको तबाह करते हैं। तो ऐसे ना खजवे लोगों से ना जरा बच के रहना, समझा? मेरी बात याद रखना। जय हिंद।
नंबर तीन, आरसीबी फैन गर्ल। जी हाँ, आप समझ ही गए होंगे, अगर नहीं समझे तो ये देख लीजिए। अगर अब भी आप नहीं समझे तो मैं बता दूं कि ये लड़की आरसीबी को सपोर्ट करने मैच देखने गई थी, तो वहाँ कैमरा मैन ने इनको बार-बार दिखाया, तो इंटरनेट पर मीम्स बनाने वाले कुछ लोगों ने इनको रातों रात स्टार बना दिया और इनका नाम दीपिका है। नंबर दो, श्रवण कुमार। इनके वीडियोस टिकटॉक पर इतने ज़्यादा वायरल हो रहे हैं कि अभी इनके टिकटॉक पर 1.7 मिलियन से भी ज़्यादा फॉलोअर्स हो गए हैं, क्योंकि कुछ देसी अंदाज में, बिहार के देसी अंदाज में वीडियोस बनाकर अपलोड करते हैं और लोग इनको काफ़ी प्यार भी करते हैं। और कई सारी बड़ी-बड़ी इवेंट कंपनी इनको अपने इवेंट में बुलाती है और आज इनकी कमाई लाखों रुपए में है। तो चलिए नज़र डालते हैं इनके कुछ वीडियोज़ पे।
हेलो फ्रेंड्स, मिलिए मेरी नई गर्लफ्रेंड से। या कैसी है? देखिए कितना शर्मा रही है, मस्त है ना?
नंबर एक, उल्हास कमाटे। जी हाँ, आपने सही सुना, उल्हास कमाटे एक ऐसा नाम जो इंटरनेट की दुनिया पर तहलका मचा रखा है जिसने अभी, और इंडिया में ही नहीं पूरी दुनिया में इन्होंने तहलका मचा रखा है, स्पेशली जहाँ पे, जहाँ पे चिकन लेग पीस को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा चिकन लेग पीस खाए जाते हैं। जी हाँ, आप समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ। नाम से अगर आप नहीं समझे तो देख लीजिए इनके कुछ वीडियोज़।
Chicken leg piece.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। फिर मिलते हैं और अजीबोगरीब वीडियो में, तब तक के लिए बाय।